Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग एक प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे जो इग्नू के जितने भी स्टूडेंट हैं वो री रजिस्ट्रेशन करने के टाइम पे फेस कर रहे हैं। क्या है वो प्रॉब्लम, उसका सोल्यूशन क्या हो सकता है, उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। नाउ री रजिस्ट्रेशन करने का लास्ट डेट जैसा कि आप लोग को पता है कि थर्टी फर्स्ट जनवरी तक रखा गया है, लेकिन री रजिस्ट्रेशन करने के दौरान सभी स्टूडेंट सेम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। क्या प्रॉब्लम है? वो रजिस्ट्रेशन ही नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर री रजिस्ट्रेशन करेंगे कैसे? क्योंकि जो ओटीपी रिसीव होने वाला है उनके मोबाइल नंबर पे, किसी भी स्टूडेंट को कोई ओटीपी रिसीव नहीं हो रहा है और ओटीपी रिसीव नहीं होने की वजह से वो रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि जो री रजिस्ट्रेशन करने के लिए Samarth Portal बनाया गया है उससे सिर्फ री रजिस्ट्रेशन ही नहीं होता है, बल्कि और भी बहुत सारे अदर सर्विसेज Samarth Portal से ही किए जाते हैं, जैसे कि स्टडी सेंटर चेंज करना, रीजनल सेंटर चेंज करना, एड्रेस चेंज करना, I card download करना, वो सारा चीज़ आप री रजिस्ट्रेशन का पोर्टल जो बनाया गया है Samarth Portal उससे कर सकते हो। लेकिन कोई भी स्टूडेंट अगर री रजिस्ट्रेशन कर रहा है या कोई भी सर्विस का लाभ उठाना चाहता है तो उसको पहले इस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए उनको पहले न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना होगा, यहाँ पे अपना सारा डिटेल फिलअप करना होगा। डिटेल फिलअप करने के बाद से जब वो सबमिट करते हैं तो इस तरीका से एक मैसेज उनके पोर्टल पे आता है कि SMS sent successfully to your register mobile number. ठीक है, यहाँ पे उनका मोबाइल नंबर दिया रहता है और उसके बाद से यहाँ पे ये भी लिखा रहता है कि unable to send mail to this email ID. लेकिन ये जो बोला गया है कि SMS sent successfully to your register mobile number, ये मोबाइल नंबर सही है, लेकिन ओटीपी मोबाइल पे रिसीव नहीं हो रहा है। तो जब तक ये ओटीपी रिसीव नहीं होगा तब तक स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कर नहीं पाएंगे। यहाँ पे तो ऐसा हो गया कि एक प्रॉब्लम खत्म नहीं होता, दूसरा प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर से पहले कोई भी स्टूडेंट अगर री रजिस्ट्रेशन करते थे तो उनका जो ओटीपी था वो ईमेल एड्रेस पे भेजा जाता था। ठीक है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट ईमेल एड्रेस रिसीव नहीं कर पाते थे क्योंकि उनका ईमेल एड्रेस गलती था या ईमेल एड्रेस एक्टिव कंडीशन में नहीं था। तो इसको लेकर कंप्लेन किया गया, तो फिर उन्होंने सिस्टम बनाया कि अब मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। लेकिन जब से ये सिस्टम बनाया गया है तो मोबाइल नंबर पे ओटीपी जा ही नहीं रहा है। एक्चुअली होता यह है कि आप लोग कोई भी एसएमएस रिसीव करते हो, I mean OTP का, चाहे वो बैंक का हो या कोई भी अदर संस्था के लिए, I mean कोई भी ऐप में लॉगिन करने के लिए आपके पास ओटीपी जो आता है, वो ओटीपी का जो मैसेज है वो खरीदना पड़ता है। बहुत सारे ऐसे प्रोवाइडर हैं जहां से खरीदना पड़ता है। तो इग्नू ने मुझे लग रहा है कि खरीदा ही नहीं है, क्योंकि जब से ये सिस्टम स्टार्ट किया तब से ओटीपी जा ही नहीं रहा है। आप लोग भी एक बार री रजिस्ट्रेशन के पोर्टल पर जाके या तो पहली बार रजिस्ट्रेशन करना, या फिर अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर भी दिया है तो एक बार तो फॉरगेट पासवर्ड करके और चेक करना कि उस टाइम पे भी ओटीपी आ रहा है या नहीं। अगर कोई भी स्टूडेंट के पास ओटीपी जाए तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मैंने तो हर एक एक रीजन का अभी चेक किया, किसी भी रीजन का ओटीपी नहीं जा रहा है। इवन अगर आप लॉगिन करने के लिए पासवर्ड भूल गए हो तो पासवर्ड रीसेट भी नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से रजिस्ट्रेशन कर नहीं पा रहे। क्योंकि यहाँ पे अगर आप रीसेट पासवर्ड के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे बोला जाएगा आपको प्रोग्राम कोड और इनरोलमेंट नंबर पुट करने के लिए। वो पुट करके अगर सबमिट करोगे तो वहां पे भी सेम वही मसला आ रहा है, वहां पे भी सेम यही मैसेज आ रहा है कि SMS send successfully to your registered mobile number. ठीक है, लेकिन ओटीपी आ ही नहीं रहा है। अब ओटीपी आएगा ही नहीं तो आप न्यू पासवर्ड क्रिएट नहीं कर सकते और पासवर्ड को भी रीसेट नहीं कर सकते। ना ये तो रहा प्रॉब्लम, सोल्यूशन क्या है?
तो देखो, जो री रजिस्ट्रेशन का पोर्टल है वो हेडक्वार्टर से मैनेज किया जाता है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन डिवीजन की तरफ से, और ये जो ओटीपी किसी भी स्टूडेंट के मोबाइल नंबर पे नहीं आ रहा है ये भी रिजॉल्व होगा हेडक्वार्टर से ही, एसआरडी डिवीजन की तरफ से ही ये मैनेज किया जाएगा, क्योंकि, अ, या तो उनके पोर्टल में इशू है या फिर जो पैक है वो पैक उन्होंने खरीदा नहीं है या फिर रिन्यू नहीं करा है, इसी वजह से स्टूडेंट के पास ओटीपी नहीं आ रहा है। ठीक है, तो ये रजिस्ट्रेशन डिवीजन को बताना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन डिवीजन के पास कंप्लेन करना पड़ेगा, तब जाके ये इशू रिजॉल्व होगा। पहले आई मीन जब ईमेल एड्रेस पे ओटीपी नहीं आ रहा था तब रीजनल सेंटर से मैनेज हो जा रहा था, क्योंकि रीजनल सेंटर के पास ये अधिकार है कि आप ईमेल आईडी चेंज कर सकते हो, तो ईमेल आईडी चेंज कर देने से फिर हो जाता था या पासवर्ड रीसेट कर देते थे। लेकिन ये जो मोबाइल नंबर पे ओटीपी नहीं आ रहा है, ये पोर्टल को चेंज किया गया और वहां पे इशू हुआ, हुआ है जिसकी वजह से ये ओटीपी नहीं आ रहा है। तो आपको करना क्या है, आपको मेल करना है। मैंने ऑलरेडी मेल किया हुआ है, जो कंसर्न डिपार्टमेंट है वहां पे, अ, बोला गया है कि तीन चार दिनों में रिजॉल्व हो पाएगा, लेकिन सभी स्टूडेंट अगर मेल करेंगे तो ज्यादा प्रेशराइज होगा और जल्दी रिजॉल्व हो पाएगा, क्योंकि टाइम बहुत कम है, थर्टी फर्स्ट जनवरी तक ही लास्ट डेट है और सभी सर्विसेज के लिए आपको यहीं पे ही लॉगिन करना होता है और ओटीपी के वास्ते कोई लॉगिन ही नहीं कर पा रहा है। ठीक है, तो आपको मेल करना पड़ेगा। यहाँ पे मेल का फॉर्मेट मैं टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा, आप लोग टेलीग्राम चैनल से कॉपी कर लेना। ठीक है, मेल करना है सबसे पहले S R D R I V at the rate IGNOU dot A C dot in. ठीक है, ये एस आर डी डिवीजन का, अ, ईमेल एड्रेस है। उसके बाद से S K police at the rate IGNOU dot A C dot in, ये एस आर डी डिवीजन के डेप्यूटी डायरेक्टर है, और एक registrar S R D at the rate IGNOU dot A C dot in. ये तीनों जगह पे मेल करना पड़ेगा और साथ में आप रीजनल सेंटर को भी मेल कर सकते हो या सीसी में रीजनल सेंटर को रख सकते हो। जो भी आपका आरसी है, अ, जैसे मान लो किसी का आरसी पटना है तो RC Patna at the rate IGNOU dot A C dot in, या जो भी आपका आरसी है आरसी, उसके बाद से आपके, अ, रीजनल सेंटर का नाम at the rate IGNOU dot A C dot in. तो ये चार जगह पे आपको मेल करना है। ठीक है, मेल में लिखना क्या है, सब्जेक्ट में लिखोगे urgent OTP issue while doing re registration. Subject अपने मन से कुछ और भी चेंज करना होगा तो कर सकते हो। मेल को एकदम शॉर्ट में लिखना, इग्नू के किसी भी ऑफिशियल को मेल अगर करना है तो कोई भी बात लिखोगे एकदम शॉर्ट में लिखोगे, अपना इनरोलमेंट नंबर प्रोग्राम को जरूर लिखोगे, लॉन्ग मेल कोई भी नहीं पढ़ता। ठीक है, इस चीज को याद रखना। तो मेल में क्या लिखना है, respected sir, I am student of IGNOU having enrolment number and program code this. इसमें कोई भी गलती मत करना, यहाँ पे अपना डिटेल लिखना। उसके बाद से while doing re registration Samarth portal shows SMS sent successfully to your registered mobile number but OTP is not coming on my registered mobile number, only few days are left for doing re registration, kindly fix this issue as soon as possible, otherwise I will lose my valuable six month, thank you. ठीक है, तो ये मेल आप लोग को करना है। मेल का फॉर्मेट, अ, मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, वहां से आप लोग कॉपी कर लेना। और ये जो चारों ईमेल एड्रेस मैंने दिया हुआ है वहां पे as soon as possible mail कर देना, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट हैं वो सभी फेस कर रहे हैं। आप लोग चाहें तो as a safe side, अ, re registration का पोर्टल पे आके और खुद से भी अपना डिटेल पुट करके चेक कर लेना, आपके पास भी ओटीपी रिसीव नहीं होगा। तो सभी स्टूडेंट ये मेल आईडी पे मेल कर देंगे ताकि ये इशू जल्द से जल्द रिजॉल्व हो पाए और जितने भी स्टूडेंट हैं जो री रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे वो जल्द से जल्द री रजिस्ट्रेशन करवा ले। री रजिस्ट्रेशन करवाना कंपलसरी होता है। जो भी स्टूडेंट ने अभी तक री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है और वो री रजिस्ट्रेशन करने के लिए एलिजिबल है जनवरी 2022 सेशन में, तो वो करवा लेना।
लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट जनवरी तक रखा गया है। कौन कौन करवा सकता है, कौन कौन नहीं करवा सकता है, उसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है। साथ ही साथ री रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके ऊपर भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है। आप लोग चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं, ऊपर कार्ड में मैंने वीडियो का लिंक दे दिया है। तो यही सब था इस वीडियो में। जो स्टूडेंट ओटीपी को लेकर प्रॉब्लम फेस कर रहे थे उसको लेकर मैं डिटेल इन्फॉर्मेशन आप लोग को दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आएगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगर आप AH Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.